इस वीडियो में हम ECMAScript के फंक्शन की बात करेंगे। ECMAScript 6 से पहले जावास्क्रिप्ट में फंक्शन कुछ इस तरह लिखा जाता था कि जैसे पहले हम एक फंक्शन का कीवर्ड इस्तेमाल करते थे, फिर हम फंक्शन का नेम लिखते हैं, फिर आर्गूमेंट लेने हो तो उन आर्गूमेंट को पेरेंथेसिस के अंदर लिखते हैं, फिर कर्ली ब्रैकेट्स और फिर उसके अंदर जो भी हमें काम करना हो। ठीक है, तो यहाँ पे हमने फंक्शन ऐड के नाम से एक फंक्शन बनाया और उसके अंदर एक्स वाई दो पेरेंथेसिस लिए। फिर फंक्शन के अंदर हम सम वेरिएबल के अंदर एक्स वाई को प्लस कर रहे हैं और डॉक्यूमेंट डॉट राइट के ज़रिए सम को प्रिंट करा रहे हैं। उसके बाद हम एड फाइव सिक्स करते हैं, <clears throat> पाँच और छः को ये प्लस करके हमें देगा सम करके। इसका प्रिंट हम देखें तो 11। अब ECMAScript 6 ने फंक्शन लिखने का एक नया सिंटैक्स जो है वो भी मुतारिफ़ करा है। इस फंक्शन को हम इस तरह भी लिख सकते हैं अब ECMAScript 6 के अंदर। ECMAScript 6 में हम इस फंक्शन को यूँ लिख सकते हैं कि कांस्टेंट हम यहाँ पे लेंगे। कांस्टेंट का मतलब आपको पता है कि इसको चेंज नहीं कर सकते, ये वेरिएबल है एड टू, ठीक है, तो इसको हम चेंज नहीं कर सकते। यहाँ पे आप लेट भी कर सकते हैं, वेरिएबल वी ए आर भी का कीवर्ड भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कांस्टेंट यूज़ करने की वजह यह है कि ताकि इसको हम पूरी फाइल के अंदर कहीं पे भी तब्दील ना कर सकें। अगर इसी नाम से कोई दूसरा वेरिएबल या फंक्शन बने तो वो हमें एक एरर देगा। तो यहाँ पे हमने एड टू के नाम से एक कांस्टेंट बनाया, फिर यहाँ पे इज इक्वल टू करके इसको पेरेंथेसिस दिए एक्स वाई, और उसके बाद यहाँ पे हम इज इक्वल टू और ग्रेटर देन ये दोनों हमने की यहाँ पे साइन इस्तेमाल की। उसके बाद पेरेंथेसिस लगा के वही सेम चीज़ जो हमने इस फंक्शन में यूज करी थी वही काम वर्किंग पूरी यहाँ पे करी है हमने, ठीक है। और उसको हम यहाँ पे इस तरह कॉल करा रहे हैं कि एट टू सिक्स सिक्स, इसको सेव करते हैं, सेव करके कॉल कराएं तो ये इसने रिजल्ट दे दिया है 12। ये नया सिंटैक्स बहुत ही आसान है। जब आपको एक सिंपल फंक्शन की ज़रूरत हो तो सिर्फ एक आर्गूमेंट के साथ तो इसको आप बहुत आसानी के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें फंक्शन और रिटर्न का जो कीवर्ड होता है उसको टाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसी तरह पेरेंथेसिस और ब्रैकेट्स को भी लगाने की भी आपको ज़रूरत नहीं पड़ती। इसका एक और मैं सिंटैक्स आपको दिखाता हूँ जो कि शॉर्ट सिंटैक्स है। तो इसमें देखें हम एक कांस्टेंट लिया, हमने एक ग्रीट के नाम से एक फंक्शन बनाया इज इक्वल टू एक्स। तो एक्स का मतलब है हमने कोई ब्रैकेट यहाँ पे नहीं दिए। अगर एक आर्गूमेंट हम ले रहे हैं तो हमने एक यहाँ पे दिया एक्स, और उसके बाद हमने यहाँ पे इसी तरह फंक्शन का जो कीवर्ड है, ये फंक्शन का जो सिंटैक्स है वो सिंटैक्स यहाँ पे पूरा किया इज इक्वल टू और ग्रेटर देन लगा के। उसके बाद हमने इसको कॉल करा दिया डॉक्यूमेंट डॉट राइट में वेलकम एक्स, ये एक्स ये वाला आर्गूमेंट है जो कि हम इसमें फंक्शन कॉल कराते हुए लेंगे, जैसे कि हम यहाँ पे ले रहे हैं।
ठीक है, दूसरा भी ग्रीट टू के नाम से है, इसमें हम दो आर्गूमेंट ले रहे हैं। अगर हमें दो आर्गूमेंट चाहिए तो हमें फिर ब्रैकेट लगाने होंगे, पेरेंथीसिस लगाने होंगे। पेरेंथीसिस लगा के हम एक्स और बी, मैंने यहाँ पे दो आर्गूमेंट लिए। अगर सिंगल आर्गूमेंट लेना है तो पेरेंथीसिस की ज़रूरत नहीं है, और अगर डबल आर्गूमेंट एक से ज़्यादा लेने हैं तो हम उसे उसके लिए फिर पेरेंथीसिस की ज़रूरत होगी। बाकी पूरा फंक्शन उसी तरह है जैसे ऊपर वाला। तो देखें, ये पहले जावास्क्रिप्ट का तरीका ये था, फिर EcmaScript ने ये तरीका करा और इसका शॉर्ट हैंड EcmaScript ने ये एक सिंगल लाइन में कर दिया है कि सिंगल लाइन में भी आप एक पूरे सिंपल से फंक्शन को यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे ग्रीट, अब मैंने ग्रीट वाले फंक्शन में एक आर्गूमेंट लिया है, लेकिन मैं यहाँ पे कॉल दो आर्गूमेंट को करा रहा हूँ आपको दिखाने के लिए। इसी तरह यहाँ पे दो आर्गूमेंट लिए और यहाँ पे दो ही मैं कॉल करा रहा हूँ। इसे सेव करते हैं और सेव करके चेक करें कि यहाँ पे देखें वेलकम ए अलीम और नीचे वाले में welcome Ali A Aleem Baig, इसमें दोनों आ रहे हैं और ऊपर वाले में एक आ रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमने सिर्फ एक ही को कॉल कराया है, दूसरे आर्गूमेंट को कॉल नहीं कराया। इसी तरह एक और इसकी मिसाल देखते हैं। अगर आप इस फंक्शन में कोई आर्गूमेंट लेना नहीं चाहते तो आपको ये पैरेंथेसिस ब्लैंक रखने होंगे, खाली रखने होंगे। यहाँ पे हमने कांस्टेंट एक्स के नाम से एक फंक्शन बनाया वेरिएबल, और उसको पैरेंथेसिस जो है वो दो हमने असाइन करें और पैरेंथेसिस ब्लैंक है, इसका मतलब ये है कि हम इसके अंदर कोई आर्गूमेंट नहीं लेना चाहते। उसके बाद यहाँ पे हमने एक मैसेज दे दिया a shortcut function without parenthesis. यहाँ पे सिंपल हम एक्स को कॉल करा रहे हैं, एक्स और पैरेंथेसिस ओपन क्लोज के लिख दी, इसके अंदर कोई हमने आर्गूमेंट जो है वो इसको नहीं दिया। इसको रिफ्रेश करके देखते हैं तो a shortcut function without parenthesis. ठीक है, तो ये हमारा प्रोसेस होता है EcmaScript के अंदर कि सिंपल हम एक लाइन के अंदर जो है वो एक सिंपल से फंक्शन को लिख सकते हैं। यानी आप यहाँ पे, आप यहाँ पे ये चीज़ नोट करें कि अगर हमें कोई एक भी आर्गूमेंट फंक्शन में नहीं देना तो हम यहाँ पे पेरेंथेसिस देंगे, और अगर मैं एक आर्गूमेंट देना है तो पेरेंथेसिस देने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ सिंपल आर्गूमेंट दे देंगे। और अगर हमें एक से ज़्यादा आर्गूमेंट देना है तो फिर पेरेंथेसिस और जितने आर्गूमेंट देने हैं वो सब यहाँ पे आएंगे। इसी तरह अब हम इसमें फॉर ईच के मेथड की भी बात करते हैं। ये एक एग्जाम्पल इसकी दिखाता हूँ मैं कि फॉर ईच का लूप है और फॉर ईच का लूप हम एरे के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये बहुत ही जो है वो यूज़फुल मेथड है। ये सिंटैक्स भी इसका जो है वो बहुत ही यूज़फुल है इनलाइन फंक्शन के लिए। मिसाल के तौर पे हमारे पास एक एरे है, एरे 2378, ये जावास्क्रिप्ट का मेथड है, ठीक है। और इस एरे के अंदर हम क्या करते हैं जावास्क्रिप्ट में कि एरे के जो एलिमेंट्स हैं इनको हम हर प्रिंट के ऊपर इसके ऊपर कुछ वर्किंग करना चाहते हैं। जैसे हम यहाँ पे हर एलिमेंट को लेंगे एरे के और उसको दो से मल्टीप्लाई करना चाहते हैं कि ये दो से ज़रब दे, फिर दो को लेगा दो से ज़रब देगा, फिर तीन को दो से ज़रब देगा, फिर सात को, फिर आठ को, सही है। तो जावास्क्रिप्ट में हम इसको किस तरह करते हैं कि array dot for each function, फिर फंक्शन में हम ई एल यानी एलिमेंट को ले रहे हैं, इसका एरे का हर फंक्शन एलिमेंट आ रहा है, फिर डॉक्यूमेंट डॉट राइट में उस एलिमेंट को लेकर मल्टीप्लाई कर रहे हैं हम टू से और यहाँ पे ब्रेक दे रहे हैं, लाइन ब्रेक, ठीक है। ये इसका प्रोसेस हमने यहाँ पर इस तरह करते हैं जावास्क्रिप्ट में। इसको सेव करते हैं सेव करके रिफ्रेश करें तो फोर सिक्स फोर्टीन सिक्सटीन, ठीक। अब यही कोड ECMAScript में किस तरह से लिखा जाएगा इसको हम देखते हैं कि यही सिंपल कोड एरे टू के नाम से हमने एक और एरे बनाया, टू थ्री सेवन एट, वही वैल्यूज़ उसको दी, एरे फॉर ईच। अब फॉर ईच के बाद हमें फंक्शन और एलिमेंट का जो कीवर्ड है ये इतना लंबा लिखने की ज़रूरत नहीं, बल्कि सिंपल हमने वी एक कोई भी कीवर्ड हम यहाँ लिख सकते हैं। तो ये पेरेंथेसिस है एक्चुअली, तो ये हमने वी लिख दिया, आप यहाँ एक्स कुछ भी लिख सकते हैं। ये हमने लिखा, यहाँ पे वैल्यू लिख सकते हैं कुछ भी। उसके बाद इस फंक्शन का जो सिंटेक्स है वो पूरा करा हमने यहाँ पे इज इक्वल टू और ग्रेटर देन लगा के, फिर उसके बाद करली ब्रैकेट्स, उसके अंदर हमने document dot write v is equal to two कर दिया हमने, जो यहाँ पे एलिमेंट लिया था वो वी कर दिया, ठीक है। और फंक्शन लिखने की हमें यहाँ पर कोई ज़रूरत नहीं। इसी तरह जो क्योंकि एक ही एलिमेंट हमारे पास एक ही पेरेंथेसिस है फंक्शन में, तो इसलिए पे हमें पे एक ही आर्गूमेंट हम ले रहे हैं, तो हमें पेरेंथेसिस लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये कोड देखें आप, मुख्तसर भी है और अच्छा भी लग रहा है। अब हम बात करते हैं डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ की, कि जिस तरह जावास्क्रिप्ट के अंदर हम यहाँ पे कोई डिफ़ॉल्ट वैल्यू लेते हैं फंक्शन के अंदर, तो हम इसमें ECMAScript में किस तरह उसको ले सकते हैं। ये हमारे पास पुराना जावास्क्रिप्ट का जो मेथड है वो है फंक्शन टेस्ट ए बी सी, और इनको हमने डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ पेरेंथेसिस के अंदर दी कि बी इज़ इक्वल टू टेन और सी की वैल्यू हमने ट्वेंटी दी। इन सबको हम प्रिंट करा रहे हैं और ये जो टेस्ट हमने यहाँ पे कॉल कराया है उसको हम एक वैल्यू दे रहे हैं टेन, तो ये हम एक ही वैल्यू दे रहे हैं, ठीक है। इसको सेव करते हैं, रन करके देखते हैं, तो इसने हमें ये चालीस जो है वो रिटर्न करके दे दिया यहाँ पे, क्योंकि दस यहाँ से हम दे रहे हैं और दस ये और बीस, तो चालीस उसने हमें करके दिया। अब यही काम हम ECMAScript में कैसे करेंगे, तो ECMAScript में सिंपल हम कांस्टेंट टेस्ट टू और ये वैल्यू सेम इसी तरीके से, बस यहाँ पे हमें फंक्शन वगैरह लिखने की ज़रूरत नहीं, ये पेरेंथेसिस जो है वो हमने सेम यहाँ पे लिखे और उसको डिफ़ॉल्ट वैल्यू दे दी टेन ट्वेंटी, और यहाँ पे सिक्सटीन हमने टेस्ट टू में सिक्सटीन ए की वैल्यू हमने यहाँ पे दी है, ठीक है। इसको सेव करेंगे, सेव करके दोबारा रन करते हैं तो फोर्टी के बाद फोर्टी सिक्स इसने हमें यहाँ पे ऐड करके दे दिया। इसी तरह अगर इसको हम सिंगल लाइन में भी लेना चाहें तो सिंगल लाइन में भी ले सकते हैं, कांस्टेंट टेस्ट थ्री, और अब हमने यहाँ पे ए बी और सी की वैल्यूज़, बी और सी को डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ यहाँ पे दी हैं, और यहाँ पे ए को जो है वो हमने ब्लैंक छोड़ दिया है कि ए को कोई वैल्यू असाइन नहीं करी। डॉक्यूमेंट डॉट राइट में A plus B plus C ये हमने कर दिया, सिंगल लाइन में इस पूरे फंक्शन को लिख दिया है। अब यहाँ पे हम वन वन ज़ीरो ए की वैल्यू दे रहे हैं, ठीक है, और अब यहाँ पे सेकंड आर्गूमेंट देंगे तो बी की वैल्यू जो है यहाँ पे वो माइनस हो जाएगी, और ये फिर जो फाइव वैल्यू जो नई वैल्यू हमने दी है वो बी को असाइन कर देगा। तो इस तरीके से इसको सेव करके देखते हैं कि ये क्या रिजल्ट देगा। ये वन टेन यहाँ पर है, फाइव ये है, तो एक सौ पंद्रह और बीस ये लेगा तो ये वन थर्टी फाइव हो जाएगा। रिफ्रेश करते हैं, वन थर्टी फाइव इसने रिजल्ट हमें दे दिया है। तो आई होप कि ये आप समझ गए होंगे कि किस तरीके से हम ECMAScript के अंदर जो है वो फंक्शंस वगैरह बना सकते हैं और किस तरीके से सिंपल तरीके से बहुत ही यूज़फुल फंक्शन वगैरह इसमें बन सकते हैं, जो जिसमें कोडिंग भी बहुत कम है और टाइम भी हमारा बच जाता है।